बांगलादेश जिसने की IMF से आज से 6-7 महीने पहले साड़े 4 बिलियन डॉलर के लोन की मांग करी थी IMF ने उनकी रिक्वेस्ट को अप्रूव कर दिया दूसरी डविलेप्मेंट जो सामने आ रही है पाकिस्तान जो की IMF से लगभग 1.8 बिलियन डॉलर के लोन को काफी लंबे अरसे से मांग रहा है उसको IMF ने एक बार फिर से देने से मना कर दिया Assalamualaikum विवर्ज मैं हूँ एसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल एसान रियक्शन मिद एसान मैं अमीद करता हूँ आप जहां भी होंगे इंजुआए करते होंगे मजे में होंगे और फिट फार्ट होंगे विवर्ज इंडियन मेडिया बहुत इंटरस्टिंग एक रिपोर्टिंग कर रहा है किस तरह से जो बंगला देश ने ये डिमांड की थी IMF से 4.7 बिलियन युएस डालर की लोन लेने के लिए और दूसरी तरफ पाकिस्तान ने भी की थी लेकिन पाकिस्तान को जो लोन है इंदाद वो जो पाकिस्तान ने 1.7 युएस डालर की की थी लेकिन वो नहीं दी, लेकिन 4.7 बिलियन युएस डालर की जो इंदाद थी, हेल्प वो कर दी, किस ने, I.M.F. ने, बंगला देश को, लेकिन इसको इंडियन मीडिया किस तरह से बियान कर रहा है, क्या कह रहा है, और के बंगला देश को तो मिल गई, लॉन जो I.M.F. ने दि स्वागत है आप सभी का सूपर आयस, परसो, I.M.F. को लेकर दो बड़ी ही important developments सामने आ रही है, पहले तो ये, कि बंगला देश जिसने की I.M.F. से आज से 6-7 महीने पहले 4.5 बिलियन डॉलर के लोन की मांग करी थी, I.M.F. ने उनकी request को अप्रूव कर दिया है, आप आली खबर, परसों सामने आई थी, बंगला देश gets 4.7 बिलियन डॉलर I.M.F. लोन और वही पे दूसरी development जो सामने आ रही है, पाकिस्तान जो की I.M.F. से लगभग 1.8 बिलियन डॉलर के लोन को काफी लंबे अरसे से मांग रहा है, उसको I.M.F. ने एक बार फिर से देने स बना कर दिया है, वो इसलिए, बिकॉस जो शर्तें I.M.F. ने पाकिस्तान के ऊपर लगाई थी, पाकिस्तान उन शर्तों को पूरा करने में यहाँ पे काम्याब नहीं हुआ है, आप यहाँ पे देख पाएंगे, यह वाली जो खबर है, यह ज़स्ट अब से दो घंटे पहल लोन पाकेज for Bangladesh to help it with the soaring energy and food costs which have sparked huge protests, तो यहाँ पर जो 4.7 billion dollar का लोन है, जो की approximately, यह मतलब की 4700 million के असपास का है, तो उसमें से लगभग जो 10% का पैसा है, वो I.M.F. के द्वारा immediately available करवा दिया जाता है, तो इसमें होता क्या है, कि I.M.F. जब भी पैसे को release करती है, तो उ उसका जो पहला installment या पहला जो उसका तुकड़ा है, वो एक तरीके से अभी Bangladesh के लिए available करवा दिया जाएगा, लेकिन आपको यह भी ध्यान रखना है कि जब भी I.M.F. यहाँ पे पैसा देती है, तो साथ में कई सारे terms and conditions, कई सारी शर्ते हैं जिनको लगाती है, तो इन्हो ने बांगलादेश के ऊपर भी शर्ते लगाई हैं, यह कहते हुए, authorities need to accelerate their ambitious reform agenda to achieve a more resilient, inclusive and sustainable growth, और यहाँ पर इन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि बांगलादेश सरकार अपनी economy में tax की दरों को बढ़ाए and bring down the number of bad loans in the banking sector, अगर ऐसा होगा, तब ही जाकर के basically जो I.M.F. है वो आ आने वाले बाकी ट्रांशिस को release करने वाली है, now Bangladesh ने कहा है कि हम लोग definitely इस पैसे का सबसे पहला इस्तिमाल तो यही करेंगे कि Forex reserves को बढ़ाएंगे because वो बहुत कम हो चुके है, 46 billion से केवल 34 billion तक आ चुके हैं, और क्यूंकि यहाँ पर उनकी जो local currency थी वो काफी गिर चुक जो महंगाई है, उसको भी हम लोग काबू में कर सकें, वही पर जो दूसरी खबर हमारे सामने आई है with respect to IMF वो यह है कि पाकिस्तान जो की काफी लंबे टाइम से कोशिश कर रहा था कि हमें हमारा 1.8 billion dollar का जो ट्रांश है वो release करवा दिया जाए, वो अभी भी उसको clearance नहीं मिली है, आज से दो दिन पहले IMF की एक dedicated team थी जो की पाकिस्तान में पहुंची थी to discuss the 9th review, the IMF review mission led by Nathan Porter arrived in Islamabad on Monday and both sides will continue to hold talks to complete the pending 9th review under the 7 billion extended fund facility यह वाली बातचीत होने वाली थी और दो दिन बाद ही report सामने आ गई है कि IMF ने जो पाकिस्तान का revised circular debt management plan है, उसको यहाँ पे reject कर दिय देखा वीवर्ज आपने किस तरह से वीडियो में रिपोर्ट में बताया गया कि जो बंगलादेश है उसको तो 4.75 बिलियन यूएस डालर की तो हामी भर ली यानि दे दिया लेकिन पाकिस्तान को नहीं दिया, क्यों नहीं दिया, मैं इसको बता देता हूँ जब economy आपकी ब इतनी कमजोर नहीं है, उसकी economy तो बहुत ही अच्छी है और फिर उसके साथ साथ उनके रिजर्व भी इतने कम नहीं है और यही वज़ा है कि उनके उपर ट्रस्ट कर लिया है IEMF ने, लेकिन पाकिस्तान के साथ वो आते हैं, डिसकुशन्स करते हैं, बातचीत करते हैं, डि नहीं दे रहें, और यही वज़ा है, और दूसरा बंगलादेश के साथ उन्होंने कुछ टार्म्स और कंडिशन्स इस तरह इस वीडियो में आपने देखा, उन्होंने रखी हैं, उन्होंने बताया है कि यह यह काम करेंगे, टैक्स बढ़ाएंगे, बैंकिंग सिस्टम को बेहतर करेंगे, तो फिर हमारी जो शर्त है, उसके उपर आप पूरा उतरेंगे, तो हम आपको इन्स्टॉल्मिंट के तोर पर यह जो है, लोन देते रहेंगे, तो बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो थी, वीवर्ज आपको यह वीडियो कैसी लगी, इसके बारे में आपन जब हो ही, औरे माँ खर सीम्ने वीडियों आपको अकरोकी कैसी लाइँ है, यहाँष़ Gothic. आपको ॉम्स्टॉल्मिंट का यह वीडियो का वीडियों वीडियों.